दियर फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैफी अकेडमी मैं जैसर इस यूटूब चैनल मैफी अकेडमी पर स्वागत करता हूं दोस्तों आज फिर एक न्यू आइडेंटिटी के साथ और उसके प्रूफ के साथ हम लोग यहां प्रेजेंट हुए हैं बीना लेट किये हुए इस लोग देखेंगे तो बीना देर किये चलिए हम लोग चलते हैं आज की जो न्यू आइडेंटिटी है उसकी वैलू एल उसके प्रूफ को जो न्यू आइडेंटिटी है वो यह है कि aq प्लस bq is equal to whole cube of a plus b minus 3ab into a plus b होता है यानि aq plus bq is equal to a plus b का whole q minus 3ab into a plus b होता है अगर इसको हम लोग प्रूफ करने जाएं तो देखती हैं कि हम लोग को आरेचेस पार्ट ले करके चलना पड़ेगा जो आरेचेस पार्ट है वो यह है a plus b का whole q minus 3ab into a plus b a plus b का whole q just हम लोग previous class में previous lecture में इसकी value को देखे हैं और इसको proof भी किया है तो just अगर हम लोग previous lecture को देखे previous proof को देखे तो इसकी value आरेड़ी हम लोग जानते हैं इस value को हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं put कर सकते हैं इसकी value होती है aq plus bq plus 3ab into a plus b इसकी value हम लोगों ने देख लिया है उसके बाद यह given है 3ab into a plus b अगर हम bracket को जब open करते हैं तो aq plus bq plus 3ab into a plus b minus 3ab into a plus b अब हम लोग देखते हैं कि यह दोनों जो है वो like terms है और like terms के सांसां दोनों की value सेम है और दोनों की जो sign है वो different है यानि value सेम है like terms है लेकिन sign क्या है different है तो यह दोनों terms से एक दूसरे को क्या करेंगे cancel out करेंगे और जब cancel out करते हैं तो उसके बाद हमारी value मिलती है aq plus vq which is our required result lhs that is lhs it is our required result and we have to get this result proved so we have got our proof of this new identities in the form of a plus b ka whole q minus 3ab into a plus b यह formula यह जो values है यह जो identities है इसके और भी forms होंगे और भी रूप में इसके proof आएंगे जो आगे चल करके new lectures में हम लोग provide करेंगे अभी फिलहाल इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद, thanks for watching us